दोस्तों आज हम जानेंगे एलजी कंपनी के कंप्रेसर में आप कैसे पता करेंगे कि इसकी जो वाइंडिंग है वो एल्युमिनियम की है या फिर कॉपर की है। आज मैं आपको दो कंप्रेसरों से एक बहुत ही आसान उदाहरण के द्वारा समझाने की कोशिश करूंगा और आप बिल्कुल इसे आसानी से समझ भी पाएंगे। सिर्फ एक अक्षर का ही हेरफेर होता है, अगर आप उसे समझ गए तो समझिए कि आपको पता चल जाएगा कि इस कंप्रेसर में एल्युमिनियम वाइंडिंग है या फिर कॉपर वाइंडिंग। ये इसलिए ज़रूरी है दोस्तों, हम शॉपकीपर से कंप्रेसर लेकर आते हैं, पैसे कॉपर के देकर आते हैं, लेकिन हमारा कंप्रेसर एल्युमिनियम वाइंडिंग वाला होता है जिससे वो जल्दी ख़राब हो जाता है। अभी आप देखिए MA88LAJM, ये एक कंप्रेसर मॉडल नंबर है, इसी में वो सारा राज छुपा है। आपको सिर्फ ध्यान देना है इसके दूसरे अक्षर पर, जैसे MA88LAEG या फिर MA62LAJM, जो L के बाद A शब्द आता है दोस्तों, इसी को आपको फाउंड करना है। मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से अक्षर अगर ये यहाँ पर होंगे तो वो वाइंडिंग कॉपर की होगी या फिर एल्युमिनियम की। अभी जो आप ये देख रहे हैं MA88LEJM, LJEM, दोस्तों अगर इस कंप्रेसर के आप दूसरे नंबर को ध्यान से देखेंगे तो ये J है दूसरा नंबर और उसका था दूसरा नंबर A। तो दोस्तों अगर इसका किसी भी कंप्रेसर का दूसरा नंबर अगर A B C D E F होगा तो उस कंप्रेसर की वाइंडिंग कॉपर की मिलेगी, ये आप निश्चित जानिए। मैं आपको फिर से बता देता हूँ, अगर किसी कंप्रेसर के मॉडल नंबर में जो दूसरा नंबर है अगर वो A B C D E F होगा तो उस कंप्रेसर की वाइंडिंग कॉपर की होगी, इसमें कोई भी शक नहीं है। लेकिन अगर किसी कंप्रेसर का जो दूसरा नंबर है, जैसे मैंने आपको बताया LJEM जो अभी आप सामने देख रहे हैं, इसका दूसरा अक्षर J है तो समझ लीजिए यहाँ पर प्रॉब्लम है। अगर किसी कंप्रेसर में दूसरा नंबर HKJMN होगा तो उस कंप्रेसर की वाइंडिंग एल्युमिनियम की होगी, ये निश्चित जानिए। अगर दूसरा नंबर A B C D E F है तो कॉपर की वाइंडिंग वाला कंप्रेसर होगा। अगर दूसरा नंबर HKJMN है तो एल्युमिनियम की वाइंडिंग वाला वो कंप्रेसर होगा। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दीजिएगा, चैनल को Subscribe करना भी मत भूलिएगा। धन्यवाद दोस्तों।